तो इस दुकान से हमने गियर बॉक्स खरीदा है और बदले में अपना भी दिया है। तो इसको लोड करके भाई ले जाना अपनी गाड़ी के पास। तो हमारा ना मेन पट्टा टूट गया है, देखो ये इस तरफ से और उस तरफ से तो सही था, लेकिन हम इसको नया डला रहे हैं। तो भाई क्लच भी खुला दिया क्योंकि गियर उतरा था तो क्लच भी दिखाना जरूरी था। तो भाई हमारा प्रेशर बहुत ज़्यादा लीक होता था खड़ी गाड़ी का भी, तो इसको भी दिखा रहे हैं, अभी पूरा काम करा के ले जाएंगे। देखो यहाँ से लीक होता था, ये दिख रहा है ना बुलबुले से। तो भाई अब आता है सीट का नंबर, सीट में फॉर्म लगाना है क्योंकि बैठे बैठे बहुत ज़्यादा परेशान होते थे। और ये है मेन काम इसका जो हमें आज कराना है। तो दोस्तों नमस्कार, मैं योगेश शर्मा आगरा यूपी से आपका स्वागत करता हूं अपने एक और न्यू ब्लॉग में। तो अभी बज रहा है सुबह के 8:30 और अभी तो हम घर पे ही हैं। कल हमने यहीं पे ब्लॉग को समाप्त किया था और यहीं से आज स्टार्ट कर रहे हैं। तो जो हमारी वीडियो पर नए हैं उनको जानकारी देना चाहता हूँ कि हमारी गाड़ी में माल भरा हुआ है सनमाई का, जो प्लाईवुड के ऊपर लगता है। तो ये है भाई हापुड़ से भर के लाए थे कोल्हापुर का। तो हम भाई फर्स्ट टाइम कोल्हापुर जाने वाले हैं और हमारा किलोमीटर जो रहने वाला भाई 1700 किलोमीटर के आसपास हमारा जो दूरी है वो रहने वाली है। और <clears throat> मैं अभी बिल्कुल अकेला हूँ, मैंने वैसे फ़ोन कर दिया है, बंदा जो है कोई ना कोई शाम तक शायद आ जाएगा। और एक दिक्कत कल ये हो गई थी कि मैंने कल ना वेल्डिंग करवाई थी अपनी गाड़ी के अंदर लगा हुआ है ना, तो ये जैसे ये वेल्डिंग ये पूरा ये हिले ना चेसिस वगैरह। भाई कल मैंने ना वेल्डिंग को देख लिया था तो आंखों में शाम को दर्द होने लगा बहुत तेज। अभी भी देख रहे हैं आप सूजन सी होगी। तो कम से कम 500 रुपये की दवाई आई आंखों में डालने वाली, खाने वाली, तो इतनी दिक्कत होगी भाई बहुत ही ज़्यादा। तो आज हम जा रहे हैं अभी अपनी गाड़ी का गियर बॉक्स चेंज कराने। वैसे चेंज ही कराने जा रहे हैं, इसको खुलवा के देखेंगे, ज़्यादा काम होगा तो चेंज ही कराएंगे, अगर कम होगा तो फिर नहीं कराएंगे, तो फिर इसी में काम कराएंगे। तो अभी हमारी गाड़ी स्टार्ट करी है, प्रेशर बना रहे हैं और फिर यहाँ से हम निकल रहे हैं ट्रांसपोर्ट नगर। तो फिर मिलते हैं आपको ट्रांसपोर्ट नगर में। तो यहाँ से हमारे घर से ट्रांसपोर्ट नगर कोई दूर नहीं है, करीब 5 से 7 किलोमीटर के अराउंड होगा। तो चलते हैं फिर ट्रांसपोर्ट नगर। तो वही पहुँच चुके हैं ट्रांसपोर्ट नगर और अभी हमारे मिस्त्री साहब तो नहीं आए, ये कमाने वाले तो आ गए। और आप लोगों का कमेंट रहता है भाई, मैं पढ़ता हूँ, सारी कमेंटें पढ़ता हूँ कि भाई आप किसी न किसी प्रॉब्लम में रहते हो हर वीडियो के अंदर, तो हर बार आपकी गाड़ी में कोई ना कोई काम निकलता है। तो एक तो मैं आपको जानकारी दे दूँ, गाड़ी थोड़ी पुरानी है और ये मेरे को लग रहा है कि गियर का लास्ट काम रह गया था, बाकी इंजन करा दिया, बॉडी का काम करा दिया, तो इसको भी कराना ज़रूरी है। और फिलहाल मैं अभी यहाँ आया था, गाड़ी साइड में थोड़ा लगा रहा था ना, तब हमारे कमाने वाले भाई का नज़र पहुँचा होगा कि भाई आपका मेन पटा टूटा हुआ है। तो मैं शौक रह गया क्योंकि भाई ये माल भरने गए थे, वहाँ थोड़ा रास्ता थोड़ा ख़राब था, तो इस वजह से भी टूट गया होगा। तो देखो उन्होंने अपना जैक लगाना चालू कर दिया और ये वाला हमारा मेन पटा टूटा है। देखो ये वेल्डिंग हो रहा है पहले वाला, तो पहले से ही वेल्डिंग हुआ था, कोई नहीं, छोटा मोटा झटका लग गया होगा, टूट गया होगा। अब 2 साल बाद टूटा है जब से मैं चला रहा हूँ।
पहले तो हर चक्कर से ही टूटता था। तो <clears throat> आप लोग बोलोगे भाई चश्मा क्यों लगा रखा है, तो आपको मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया कल वेल्डिंग लग गई थी, उसकी वजह से धूप और धूल ना जाए इसके लिए मैं चश्मा लगा रखा है। ठीक है दोस्तों, अभी मिस्त्री आएंगे तो अपना काम कराएंगे और दिखाएंगे आपको कि कैसे क्या ख़राब निकला हमारी गाड़ी के अंदर। कोई मिस्त्री साहब लग चुके हैं अपनी गाड़ी के अंदर, देख सकते हैं। और ये जाल हटा के हमने यहाँ रख दिया है। वैसे हमारा जाल ना नट बोल्ट द्वारा ये छेद देख रहे हैं ना, ये इसमें से खुल जाता है, कोई दिक्कत नहीं, खुलने वाला ही बनवाया था इसीलिए। तो अभी ये गियर खोलेंगे और जब दिखाएंगे आपको क्या कमी निकली गियर के अंदर। दोस्तों अपना गियर खुल चुका है और इसको बाहर निकाल लेते हैं पहले खींच के, और फिर देखते हैं इसमें क्या कमी निकलती है। देखो कल हम वेल्डिंग करा के लाए थे तो देखो हमारे मिस्त्री साहब इसको तोड़ने में लगे हुए, देखो तोड़ दिया। भाई मिस्त्रियों के दुश्मन हो यार, हद हो गई यार तुमसे भी, देख रहे हो। दुकान है कबाड़े की, इसमें से हमने लिया है ये गियर। देखो ये गियर रिक्शे में लाद रहे हैं और इसकी फुल गारंटी है, कोई दिक्कत नहीं है गियर फेंकने तक की और कोई आवाज़ आवाज़ कुछ सब तक की। एक चक्कर की फुल गारंटी है, चला के देख लो, वापस हो जाएगा। अपना गियर बॉक्स आ चुका है, एक बार कंडीशन मैं आपको दिखा देता हूँ। देखो थोड़ा सा ना धूल मिट्टी लग रही है, बाकी कंडीशन सही है इसकी। और इसको ना डीजल से धुलवा देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो उतार लेते हैं इसको, तो अपने वाले को लोड कर देते हैं अब इसमें। और लोड करने के बाद इनका बंदा आया हुआ है। तो गियर वाले भाई आ चुके हैं, इनको देते हैं 10,000 रुपये। और हमने ना पलटी में 10,000 का गियर लिया है और 2 चक्कर की फुल वारंटी है। कोई भी कमी निकलती है ना तो भाई ये पूरा करके देंगे, फुल वारंटी है। तो उधर चल रहा है भाई अपने कमानी पट्टे का काम, आ जाओ मैं एक बार दिखाता हूँ। दोस्तों इधर चल रहा है अपनी कमानी पट्टे का काम। तो इधर कमानी पूरी खुली हुई है अपनी। और ये भाई ना हमने 600 रुपये का पलटे में लिया है। मैं आपको एक बार कंडीशन दिखाता हूँ, बिल्कुल ओके फ्रेश माल है। और हमारा वाला देखिए एक बार, ये यहाँ से देखो कैसे टूटा है। पहले यहाँ पे वेल्डिंग हो रहा था, ये देखो ये वेल्डिंग हो रहा है ना, तो इसलिए टूट गया ये। तो कमानी पट्टे को कस दिया है, अब ये इसको चढ़ा रहे हैं, चढ़ाने के बाद दिखाता हूँ मैं। तो कमानी का काम तो अपना ओके हो गया, हाथों हाथ इसमें मैंने ग्रीस भी करवा दिया। चलते हैं भाई गियर बॉक्स की तरफ, उसका देखते हैं। तो गियर बॉक्स भाई अपना डीजल से फुल धुल गया है, अब कंडीशन एक बार चेक करो। और साथ ही साथ हमने भाई इसका क्लच भी खुलवाना है, तो क्लच खुल गया है अपना देखो। और इसको फ्रेश करने भेज रहे हैं भाई खराद की दुकान पे। तो क्लच आ चुकी है खराद होकर के, और इसका चिकनापन बिल्कुल देखो खत्म कर दिया खराद से, जिससे ये स्लिप ना हो और स्मूथ चले। तो भी हमारे मिस्त्री साहब चढ़ा रहे हैं भाई गियर, और गियर का चढ़ाने का काम सबसे मशक्कत भरा होता है मेरी नज़रों में। तो भाई गियर अपना चढ़ चुका है, लेकिन एक नुकसान हो गया है। नुकसान देखो, ये जो स्पीड मीटर बताने वाला होता है ना, वो सेंसर हमारा टूट चुका है मिस्त्री को हाथों से, कोई दिक्कत नहीं है मगर इसको कभी देखेंगे। लेकिन हमारी गाड़ी का ना प्रेशर लीक हो रहा है। चलो आप पहले प्रेशर दिखाते हैं कहाँ से लीक हो रहा है गाड़ी का। तो हमारी गाड़ी का जो प्रेशर लीक होता था वो यहाँ से होता था, और एक जगह से नहीं होता, करीब 4 जगह से होता है, और एक जगह पीछे से भी होता है। तो ये मिस्त्री भाई अलग से बुलाए हैं। और देखो ये हमारा लीक हो रहा है ना, ये हमने ना अभी साबुन का पानी डाल के देखा था, शैम्पू का, तो इसमें साफ पता चल जाती है कि ये यहाँ से लीक हो रहा है। तो अभी हमारे मिस्त्री साहब लगे पड़े हैं भाई, ये देखो हो गया, इन्होंने एनाबॉन्ड लगा के इसको कर दिया लॉक। अब आ जाते हैं भाई पीछे, तो ये एक कुप्पे से यहाँ से भी लीक हो रहा है।
और ये जो मिस्त्री साहब आए हैं भाई अलग से बुलाए हैं इनको, प्रेशर वाले हैं, ये केवल प्रेशर का ही काम करते हैं। और ये एक पाइप का 100 रुपये चार्ज करते हैं। तो हमारे ना 5 पाइप खोल दिए इन्होंने और 5 पाइप का 500 रुपये ही हमसे चार्ज करेंगे, लेकिन ठीक है। को कर दिया स्टार्ट और भाई प्रेशर चेक कर रहे हैं एक बार, प्रेशर पूरा करके लीक है या नहीं है। तो अभी तो हमें नहीं दिख रहा कहीं से लीकेज, कहीं से भी लीकेज नहीं है कोई भी। तो सारे काम से फ्री होकर के अब करा रहे हैं भाई सीट का काम। इसमें हम फॉर्म लगवा रहे हैं क्योंकि भाई ये गुदगुदी नहीं थी, बड़ी परेशानी होती थी बैठने में। तो ये मेन कैरेक्टर समझो आप इसका, अगर आप बैठ ही नहीं पाओगे तो गाड़ी कैसे चला पाओगे। तो हम बिल्कुल पीछे पीछे लगा रहे हैं जहाँ हमें ज़रूरत है फॉर्म की। आगे एक ढलान बना दिया है जिससे हमें दिक्कत ना हो बैठने में। अभी इसको कवर चढ़ा के बिल्कुल सेट कर देते हैं भाई। तो भाई शाम हो गई और चाहे छोटा काम कराने आओ चाहे बड़ा काम कराने आओ, शाम तो होती होती है यहाँ पर आके, क्योंकि भूरा भाई के पास गाड़ी इतनी लग जाती है कि वो उन्हें टाइम ही नहीं मिलता। तो आज मैं आपको मोटा मोटी खर्चा समझा देता हूँ भाई। मेरे करीब 14,500 के आसपास लग गए। कैसे कैसे लग गए, 10,000 का भाई घेर आ गया, तो 1500 रुपये ले गया कमानी पटे वाला, 1500 रुपये मिस्त्री साहब ने लिए हमारे, और 500 रुपये ले गया प्रेशर, जो प्रेशर ठीक करके गया था ना पाइप, 100 रुपये पाइप लेता है वो, 5 पाइप के 500 रुपये, और 500 रुपये हमारे क्लच प्रेस हो गए थे उसके, और छोटा मोटा और हो गया होगा 1500 रुपये अपना रिक्शे का किराया या एनीबडी में जो भूल रहा हूँ, लेकिन मेरा 14,500 रुपये अराउंड हो गया। तो अभी यहाँ से मैं निकल रहा हूँ, जस्ट शाम हो गई, तो मैं यहाँ से निकलूँगा बाईपास, क्योंकि मुझे आज करना है भाई इन ग्वालियर पार। तो ग्वालियर पार करके सो जाऊँगा क्योंकि अभी भी मेरे आंखों में थोड़ा दर्द है और अभी मुझे पेट्रोल पंप पर डीजल भी डलाना है। तो मैं मिलता हूँ आपको पेट्रोल पंप पर। तो भाई पहुँच चुके हैं भारत पंप पर। तो हमारा जो ट्रांसपोर्ट नगर से पंप पड़ता है ये 15 किलोमीटर की दूरी पर है। तो हमारे रास्ते में मिस्त्री साहब का भी फ़ोन आया था और हमने एक चीज़ नोटिस करी, एक दिक्कत हो गई है कि हम जो काम करा के लाएँ, गियर बक्सा चेंज करा के लाएँ, वो 6 गियर में उसमें हल्की सी वाइब्रेशन है। तो मैंने उसको फ़ोन करके बताया, बोले कोई दिक्कत वाली बात नहीं, गारंटी है अपनी, चेंज करके देंगे या 6 नंबर की गिरारी चेंज करके देंगे। तो यहाँ पर अभी हमने तेल ले लिया है, तो कितने का लिया है मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये 55,000 का तेल लिया है, अपना तेल आया है 628 लीटर, 87 रुपये 52 पैसे। तो अपनी टंक हमने बिल्कुल फुल कर लिया नाक तक, क्योंकि वहाँ से लेने की ज़रूरत नहीं है, वहाँ होगा महंगा। ठीक है दोस्तों, अपने सफ़र को हम जारी रखते हैं। और तो दोस्तों अभी बज रहा करीब रात के 1 और हम पहुँच चुके हैं ग्वालियर। और हम ना बाईपास नहीं जा रहे हैं, अंदर से ही जा रहे हैं, क्योंकि भाई लंबा पड़ता है बाईपास और एक टोल लग जाता है। तो अभी इसे ग्वालियर पार करने के बाद अभी हम सो जाएंगे होटल पर। तो दोस्तों हो गया सुबह और रात को ना हम इसी होटल पर सो गए थे अपना ग्वालियर पार करके। करीब 1:30 बजे का टाइम, 2 बजे का टाइम हो गया था हमें सोने सोने में। तो अभी भी हम लेट ही उठे हैं, तो अपना फ्रेश फ्रेश होके अपना चाय पी के अपना सफ़र को कंटिन्यू कर रहे हैं। और हमारा टारगेट रहेगा ब्यावरा पार करने का शाम तक, क्योंकि इतनी गर्मी पड़ रही है ना कि क्या ही कह सकते हैं दोपहरी में। तो इस चक्कर में हम ना आराम से जाएंगे। तो सूखा माल है, कोई गीला माल नहीं है। तो ठीक है दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसी लगी मैं लाइक करके कमेंट करके जरूर बताना, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके जाना। तो मिलते हैं नेक्स्ट vlog में, तब तक के लिए प्यारी सी बाय बाय।